एक समांतर श्रेणी के प्रथम चार पद ज्ञात कीजिए जिसका प्रथम पद माइनस दो तथा सार्वांतर माइनस तीन है। तो यहाँ पे दिया गया है ए बराबर माइनस दो, प्रथम पद है माइनस दो और सार्वांतर डी बराबर है माइनस तीन। और हमें इस श्रेणी के प्रथम चार पद ज्ञात करने हैं। तो समांतर श्रेणी का जो व्यापक रूप होता है, ए पहला पद ए होता है, दूसरा ए प्लस डी होता है और तीसरा ए प्लस टू डी होता है और चौथा ए प्लस थ्री डी होता है। हमें चार पद निकालने हैं। ऐसे आगे पांचवा जो पद होता है ए प्लस फोर डी होता है, लेकिन हमें चार पद तक ज्ञात करना है। शुरू के चार पद निकालने हैं। तो चलिए हम यहाँ पे ए और डी का मान रखते हैं। तो यहाँ लिख दें ए और डी का, ए और डी का मान इस व्यापक रूप में रखने पर, रूप में रखने पर। पहले है ए, तो ए कितना है माइनस दो, कामा ए प्लस डी है दूसरा पद, तो ए है माइनस दो प्लस डी है तो डी है माइनस तीन। तीसरा पद है ए प्लस टू डी, तो ए है माइनस दो प्लस दो गुणे डी, तो दो गुणे माइनस तीन, माइनस तीन को ब्रैकेट में कर दें, बस दो गुणे माइनस तीन हो जाएगा। चौथा जो पद है ए प्लस थ्री डी, तो ए है माइनस दो प्लस तीन गुणे डी है माइनस तीन। हमें प्रथम चार पद ही ज्ञात करने हैं। अब यहाँ पे हल कर लेते हैं। तो पहला पद तो माइनस दो है, दूसरा पद ये माइनस दो है और ये माइनस तीन है, दोनों को जोड़ना है तो दोनों मिलकर के हो जाएंगे माइनस पांच। तीसरा पद ये माइनस दो है प्लस दो गुणे माइनस तीन, यहाँ पहले गुणा करेंगे, दो गुणे माइनस तीन हो जाएगा माइनस छः, दो तिहाई छः, माइनस छः हो गया और माइनस दो तो बराबर हो जाएगा माइनस आठ। और चौथा पद हो जाएगा, यहाँ गुणा करेंगे तीन तिरिक नौ, माइनस नौ हो जाएगा और माइनस नौ में माइनस दो को जोड़ेंगे तो हो जाएगा माइनस ग्यारह। तो इस तरह से इस श्रेणी के ये प्रथम चार पद हैं जिसका प्रथम पद माइनस दो और सर्वांतर माइनस तीन है। मैं आशा करता हूं कि मेरा यह वीडियो आपके समझ में आया होगा, आपको पसंद आया होगा। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। कहते हैं जय हिंद, जय भारत।